अब चुनावी साल में चुनावी साल में केवल पच्चीस रुपये बढ़ाकर वो किसान को खुश करना चाहते हैं। किसान अब की बार बहकावे में उनके नहीं आना। गन्ना किसानों की समस्या है और गन्ना किसानों की समस्या अगर वो समाधान कर देते तो आज हम आपके चैनल में हम ये मुद्दा रखने की कोई बात ही नहीं थी, ना आप हमारे से क्वेश्चन करें कोई।
बालियान जी, एक तरफ आपके सामने BJP के उम्मीदवार हैं मलिक साहब जी, आप उनको कितना चुनौतीपूर्ण मानते हैं?
मैं मैं तो चुनौती नहीं मान रहा। मेरे से ज़्यादा ये Budhana क्षेत्र की जनता किसी प्रत्याशी पे यकीन नहीं कर सकती।
स्वागत है आपका फसल क्रांति न्यूज़ में। मैं हूं आपके साथ फिजा काजमी। उत्तर प्रदेश के हर विधानसभा क्षेत्र को कवर करते हुए हमारी चुनावी यात्रा आ पहुंची है Budhana विधानसभा क्षेत्र में। हमारे साथ मौजूद हैं राजपाल बालियान जी। पहले तो स्वागत है आपका बहुत बहुत हमारे चैनल पर। सर, पहला सवाल मेरा आपसे यही है, सपा रालोद ने आपको उम्मीदवार बनाया है इस क्षेत्र से, और आपकी क्या क्या चुनौतियां रहने वाली हैं, क्या मुद्दे हैं?
हमारे मुद्दे जो हमारी पार्टी और गठबंधन की जो हमारे संकल्प पत्र में हमारे नेताओं ने दिया है कि एक करोड़ नौकरियां हम नौजवानों को देंगे, एक करोड़ धनराशि, एक एक करोड़ रुपए की धनराशि जो सीमा पर शहीद हमारा नौजवान होगा, जवान होगा, मतलब वो मिलिट्री का जवान, तो उसको एक करोड़ की धनराशि उसको देंगे। किसान को जो ये दो हज़ार रुपये सम्मान निधि दे रहे हैं, हम उसको दुगना करेंगे। जो वृद्ध पेंशन ये लोग दे रहे हैं, हम उसको तिगुना करेंगे। सबसे बड़ी समस्या हमारे प्रदेश में जो हमारी जनता की कहो, किसान की कहो, आम आदमी की कहो, जो विद्युत की, जो बिजली की समस्या हमारी हमारे प्रदेश में है, वो एक कमर तोड़ हमारे, चाहे मजदूर हो, चाहे किसान हो, चाहे मध्यम वर्ग हो, वो इतनी महंगाई है तो उससे इतने त्रस्त है कि बिजली के बिल देने में समर्थ नहीं है, मजबूरियां हैं। अभी रोटेशन भी देने का नहीं है, सब अधिकतर पेंडिंग है। और जिस ट्यूबवेल जिस ट्यूबवेल की पिछली सरकारों में एक नलकूप की नलकूप का बिल छप्पन सौ रुपये जमा होता था, वो माननीय अखिलेश जी की सरकार में वो उस ट्यूबवेल का बिल आज कुछ पावर बढ़ाई, कुछ बिल बढ़ाए, उसको चौबीस हज़ार रुपये हमारा किसान अब जमा कर, कर रहा है। जो जो छप्पन सौ रुपये जमा करता था योगी सरकार में, उसको बढ़ाकर आज चौबीस हज़ार रुपये जमा कर रहा है। घरेलू बिजली जहां दो सौ रुपये दो सौ रुपये महीना बिजली का बिल लगभग जमा किया करते थे और वो चौबीस सौ रुपये बारह महीने का हुआ करता था, अब वो बिल चौबीस हज़ार रुपये वर्ष वो घरेलू बिजली का बिल लगभग बैठता है, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत। तो बिजली से हमारा आम आदमी यहाँ इतना पीड़ित है, इतना वो है। हमारी सर हमारे गठबंधन ने उनको उसको <clears throat> पिछले बिल माफ, अगले बिल हाफ और तीन सौ यूनिट तक बिजली बिजली फ्री, तीन सौ यूनिट तक की बिजली फ्री होने में गांव की बिजली सब फ्री हो जाएगी। और एक हमारा प्रयास है, हम कि अपने संकल्प पत्र में ये भी रखें कि वो किसान की बिजली टोटल फ्री करने का विचार है, फ्री करेंगे।
राजपाल बालियान जी, सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि यहाँ पर समस्याएं गन्ना किसानों की भी हैं। भाजपा कह रही है कि गन्ना किसानों की जो समस्याएं थी उन्हें पूरा कर दिया गया है, उनका निपटारा कर दिया गया है। आप इस बात से कितना इत्तेफाक रखते हैं?
कहने को तो भाजपा सरकार जितना झूठ झूठ बोल के और अपनी सरकारें चला रही हैं, वादे कर रही हैं, कोई वादा पूरा नहीं किया, कोई घोषणा पत्र जितना जब जब भी इन्होंने अपना घोषणा घोषणा पत्र में जो जो जनता को बताया वो घोषणा पत्र पूरा नहीं कर पाए। जहाँ तक गन्ने और चीनी मिल की बात है, पाँच वर्ष बाद पाँच वर्ष बाद गन्ने का रेट पच्चीस रुपये बढ़ा बढ़ाया और वो पच्चीस रुपये बढ़ाने पे एक वर्ष में पाँच रुपये बढ़ा। तो अगर ये दस दस और पंद्रह पंद्रह रुपये पिछली सरकारों की तरह से बढ़ाते तो वे पंद्रह पंद्रह पाँच पिछहत्तर पिछहत्तर और सौ रुपये के करीब रेट गन्ने का बढ़ जाता। तो अब चुनावी साल में चुनावी साल में केवल पच्चीस रुपये बढ़ाकर वो किसान को खुश करना चाहते हैं। किसान अब की बार बहकावे में उनके नहीं आना।
किसानों की समस्या है, हमने गन्ना मंत्री से भी बात करी, उन्होंने कहा कि विकास हो रहा है और गन्ना की कोई समस्या है ही नहीं, ये तो विपक्ष एक मुद्दा बना रहा है। तो ये वाकई विपक्ष का मुद्दा है या फिर गन्ना किसानों की समस्या वाकई अभी भी मौजूद है?
गन्ना किसानों की समस्या है और गन्ना किसानों की समस्या अगर वो समाधान कर देते तो आज हम आपके चैनल में हम ये मुद्दा रखने की कोई बात ही नहीं थी, ना आप हमारे से एक क्वेश्चन कर रहे थे।
गन्ना बजाज ग्रुप जो है और फैक्ट्री ने अब की बार चुनाव की वजह से पेमेंट कर दिया। बजाज ग्रुप और शामली में जो और एक ग्रुप है, शामली की तीनों फैक्ट्री में जहां माननीय मंत्री जी गन्ना मंत्री जी होते हैं, जिनका क्षेत्र पड़ता है, उन फैक्ट्रियों का आधा पेमेंट हो पाया है उन फैक्ट्रियों का। हमारे Budhana Budhana में जो बसाना मिल है जिसमें ये क्षेत्र पड़ता है, यहाँ भी पिछले साल का आधा बिल अब भी बकाया है। झूठ बोलने से झूठ बोलते रहे, लेकिन किसान क्यों झूठ बोलेगा, मैं क्यों झूठ बोलूँगा? ये तो सत्यता तो ये है। कौन सी सुविधा कौन सी सुविधा उस <clears throat> गन्ने के मामले में इन लोगों इन लोगों ने दी कि भाई कोई नई इन्होंने नीति लाए हो और नई नीति ला के गन्ने का रेट बढ़ाया हो। गन्ने की दो ही तो बात है, गन्ने का रेट बढ़ा दो, किसान का पेमेंट करा दो, बस गन्ने की समस्या हल।
बालियान जी, एक तरफ आपके सामने BJP के उम्मीदवार हैं मलिक साहब जी, आप उनको कितना चुनौतीपूर्ण मानते हैं?
मैं मैं तो चुनौती नहीं मान रहा, मैं तो आ, जो जनता का उत्साह देख रहा तो मैं तो अपने आ, अपना चुनाव जीता हुआ चुनाव मान रहा और बहुत भारी वोटों से चुनाव जीतूंगा, ऐसा मुझे विश्वास परमेश्वर परमेश्वर को आ, बीच में रखते हुए है।
Budhana क्षेत्र की बात करें, जब अगर आपकी सरकार बन जाती है तो क्षेत्र की जनता के लिए, यहाँ के विकास के लिए, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए आप क्या कुछ बदलाव, क्या रणनीतियाँ और क्या नीतियाँ आपकी खुद की विधायक के तौर पर होने वाली है?
मैंने मैं पीछे दस वर्ष विधायक रहा। दस वर्ष में मैंने संसाधन के जितना संसाधन में, में, मुझे मिला उससे मैंने बढ़ के विकास करा। चाहे वो शिक्षा का मामला हो, मैंने काफ़ी गांव में स्कूल खुलवाए और स्कूलों में स्कूलों में मैं मदद करने का काम किया, स्वास्थ्य केंद्र खुलवाए और रास्ते जो मेरे समय की के लिंक रोड है, आज भारतीय जनता पार्टी की सरकारें दावा करते हैं हाईवे ये रो, मानता हूँ कि हाईवे बने और हाईवे बन रहे हैं, लेकिन ये कंपनियों को सौंप के, मतलब ज़मीन लेके गवर्नमेंट ने दे दी और कंपनियों से पैसा ले लिया, कंपनियों से सड़क बना दी और बीस बीस किलोमीटर पे टोल टैक्स लगा के, तो गवर्नमेंट ने क्या लगा दिया उसमें? हाईवे तो उद्योगपतियों ने बना दिया, कंपनियों ने बना दिया, जिन मतलब जो आज जो आज हमारे से वसूल कर रही।
बालियान जी, रोजगार, बेरोजगारी का मुद्दा भी काफ़ी ज़्यादा अहम है। खाली पदों पे भर्तियां ही नहीं हैं, रोजगारी के लिए शिक्षक परेशान हैं, पढ़े लिखे युवा बेरोजगार हैं आज प्रदेश में। ये स्थिति अभी भी बनी हुई है। आपकी सरकार आने के बाद इस स्थिति में कितना सुधार आएगा?
मैंने आपको पहले ही कहा कि एक एक करोड़ एक करोड़ युवाओं को हम हर वर्ष आ, उनको रो, वो रोजगार देंगे। जितने टीचरों की टी, टीचरों की सीट खाली, ब्लॉकों में सेक्रेटरियों की सेक्रेटरियों की कमी, बिजली घरों पे जे ई की कमी, कोई विभाग हमारे यहाँ ऐसा नहीं है उत्तर प्रदेश में जिसमें कर्मचारियों की कमी ना हो। लेकिन कारण क्या रहे योगी जी के, कारण क्या रहे भाजपा भाजपा सरकार के कि क्यों नहीं उन्होंने इन नौजवानों को नौजवानों को वो अवसर दिया। ये नौजवान होते, वे रिक्त स्थान पूर्ति होते, इनको नौकरियां मिलती। तो ये कारण क्या रहा क्या नहीं रहा, अपना चलाते रहे। क्या ये जिम्मेदारी किसकी होती है कि पेपर आउट हो गया, उसको मान लिया पे हम फार्म निकालते हैं, फार्मों में पैसा वसूलते हैं, बहुत बहुत पैसा उसमें इकट्ठा हो जाता है और उसको उसको बढ़ा देते हैं, स्थगित कर देते हैं। अभी अभी पीछे पीछे कौन सी भर्ती थी कि पेपर आउट हो गया। पेपर आउट की जिम्मेदारी गवर्नमेंट की तो होती है, पेपर आउट की जिम्मेदारी कोई आम जनता या विपक्ष की थोड़ा ही होती है। तो पेपर आउट पे, के पेपर आउट हो गए, उसका बहाना बना के और वो क्या मतलब पेंडिंग डाल दिया।
जैसे तमाम मुद्दे हैं, आप फसल क्रांति के माध्यम से Budhana क्षेत्र की जनता को, यहाँ के लोगों को क्या ऐसा संदेश देना चाहते हैं ताकि लोग आप पर भरोसा करें, विश्वास करें और आपकी सरकार बने?
मेरे से ज़्यादा ये Budhana क्षेत्र की जनता किसी प्रत्याशी पे यकीन नहीं कर सकती। इन्हें मेरे स्वभाव का पता, मुझे इनके स्वभाव का पता। मैं कभी झूठा वादा नहीं किया अपने राजनीतिक जीवन में। मैंने इतना वादा किया, उस वादे को मैंने पुगाया। ये लोग सब आपके सामने खड़े, अभी नीचे खड़े, और पूछ कर देखना कि राजपाल ने अपने समय में वादा दिया तो वो पुगाया या नहीं पुगाया। इन्हें पूर्ण विश्वास है, जैसे संसाधन होंगे उतने संसाधन के मुताबिक विकास का कार्य भी कार्य भी पूरा होगा और पूरा करूँगा।
शुक्रिया बहुत बहुत हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे राजपाल बालियान जी, जिन्होंने बताया कि क्या कुछ रणनीतियां रहने वाली हैं, विकास का क्या नया स्वरूप होगा और गठबंधन की सरकार बनेगी तो किस तरीके से विकास को एक नई रफ्तार उत्तर प्रदेश को मिलेगी। आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए फसल क्रांति न्यूज़।